नून लीग की एक और चाल। मुस्लिम लीग नून ने पंजाब में 14 मई को शेड्यूल इलेक्शन का बायकॉट कर दिया है। जराये के मुताबिक मुस्लिम लीग नून ने पंजाब में किसी भी उम्मीदवार को टिकट जारी न करने का हतमी फैसला किया है, जबकि मुस्लिम लीग नून की मरियम नवाज, हमजा शहबाज और दीगर रहनुमाओं ने कागजात नामजदगी जमा करवा दिए थे और वो मंजूर भी कर दिए गए हैं, लेकिन शेड्यूल के मुताबिक उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी जमा करवाने का आखिरी दिन है। पार्टी जराये के मुताबिक क़यादत ने फैसला किया है कि लीगी उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी भी फिलहाल वापस नहीं लिए जाएंगे और अदालती फैसले के बाद उम्मीदवारों को पार्टी टिकट जारी करने पर गौर किया जाएगा। इसीलिए अदालती फैसले तक पार्टी टिकट जारी न करने का फैसला किया गया है। आइंदा इंतखाबात के हवाले से फैसला पार्टी कायद नवाज शरीफ की मुशावरत से होगा। अदालती फैसले की रोशनी में ईद उल फितर के बाद पार्टी का अहम मुशावरती इजलास बुलाए जाने का इम्कान है। इस हवाले से लीगी क़यादत का कहना है कि 14 मई को इलेक्शन के हवाले से नून लीग का मौक़िफ़ वाज़ेह है। किसी उम्मीदवार की टिकट और शेर के निशान की दरख्वास्त इलेक्शन कमीशन में जमा नहीं करवाई जाएगी। वाज़ेह रहे कि इलेक्शन शेड्यूल के मुताबिक आज इलेक्शन कमीशन ने उम्मीदवारों को पार्टी निशान अलॉट करने हैं।
हवाए नफ्स की है हुक्मरानी, लुटेरा कर रहा है पासबानी। BOL News के मार्केटिंग हेड आकाश राम ताहाल लापता, तफ्तीशी इदारे जवाब देने से कासिर, अहले खाना परेशान, बेटे की जुदाई में मां गम से निढाल।
मुंहिंजो बचो हिंदू आहे पर आहे त जेको आहे न पाकिस्तानी। मूंखे महिरबानी करे पंहिंजो आकाश वापसि कयो।
हुकूमत से बेकसूर और मुहिब्बे वतन बेटे की बाजियाबी के लिए फरियाद। आकाश राम के अगवा के खिलाफ अहले खाना की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल से आकाश राम के अहले खाना की जल्द समाअत की इस्तदा। मुश्किल की इस घड़ी में आलमी मीडिया ने भी उठाई आवाज। CNN, आज तक, इंडिया टुडे, टाइम्स now समेत आलमी मीडिया ने आकाश राम के अगवा के खिलाफ दिया बोल का साथ। उफ, क्या जुल्म है, बोल इंसाफ का मुंतजिर।
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।